हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे एग्जाम यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो में हम करेंगे फिजिक्स के भौतिक विज्ञान के 25 क्वेश्चंस। तो ये सीरीज हमने स्टार्ट की है general science की, आज की फर्स्ट वीडियो है। यदि आप फिजिक्स के क्वेश्चन करना चाहते हैं तो इसके बाद हम केमिस्ट्री स्टार्ट करेंगे, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि जब कभी भी नई वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो स्टार्ट करते हैं। दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चन होंगे, 25 क्वेश्चंस होंगे जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं और जो पूछे जाते हैं वो हम कवर करेंगे। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का क्या है, blades of wind mill possesses, ठीक है, कौन सी एनर्जी होती है विंड मिल्स के ब्लेड में, hence they are turned by fast wind, ताकि वे जो फास्ट विंड है उसके द्वारा मूव हो सके। तो कौन सी एनर्जी होती है, संभावित ऊर्जा यानी कि पोटेंशियल एनर्जी। अब आप देखिए जो आपके विंड मिल होते हैं इस तरह के होते हैं, ठीक है, ऊपर ब्लेड्स होते हैं, ठीक है, तो जो ब्लेड्स होते हैं इनमें कौन सी एनर्जी होती है, हाइट के कारण ये होती है पोटेंशियल एनर्जी, ताकि जब कभी भी फास्ट विंड आए उसकी काइनेटिक जो एनर्जी होती है वो किस में कन्वर्ट हो जाए, मैकेनिकल एनर्जी में, और फिर वो मैकेनिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है by the help of turbines, ठीक है, यानी कि जनरेटर। नेक्स्ट है, a dark skin man experiences as compare to fair skin man. एक गोरी चमड़ी वाले व्यक्ति की तुलना में एक गहरे रंग का व्यक्ति अनुभव करता है, क्या अनुभव करता है, less heat and less cold, ठीक है, वो किसकी वजह से होता है, मेलानिन हार्मोन की वजह से, ठीक है, जो हमें प्रोटेक्ट करते हैं यूवी रेज जो आपकी सन से आती है, ठीक है, इसीलिए जिसकी स्किन जो डार्क होती है वो क्या करते हैं, लेस हीट और लेस कोल्ड एक्सपीरियंस करते हैं, ठीक है, ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा ठंड उन्हें नहीं लगती है। नेक्स्ट है, which device is use to break और कंप्लीट एन इलेक्ट्रॉनिक सर्किट। एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को तोड़ने व पूरा करने के लिए उपकरण का उपयोग किया जाता है, तो किसका यूज किया जाता है, स्विच का, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को कंप्लीट करने के लिए और ब्रेक करने के लिए क्या यूज करते हैं, स्विच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the temperature at which both the Fahrenheit and centigrade scale have the same value. तो वह तापमान क्या है जिस पर फ़ारेनहाइट और सेंटीग्रेड दोनों पैमाने में समान अध्ययन होता है, तो वो कौन सा होता है, माइनस चालीस डिग्री, ठीक है। तो कैसे पता करेंगे, आपको एक रिलेशन पता होना चाहिए टेम्परेचर में क्या है, सेंटीग्रेड डिवाइड बाय फाइव, ठीक है, और एफ माइनस बत्तीस डिवाइड बाय नाइन नौ, तो ये सेंटीग्रेड है आपका, ये फ़ारेनहाइट है। तो किस टेम्परेचर पर, यानी कि वो दोनों के दोनों क्या होते हैं, सेम वैल्यू रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि हम इन दोनों को सेम मान लेते हैं एक्स एक्स, और आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे जैसे ही इनकी, तो एक्स की वैल्यू निकल के आएगी माइनस फोर्टी, ठीक है। तो ये वो वैल्यू है, यानी कि दोनों की वैल्यू सेम आएगी किस पर, माइनस फोर्टी डिग्री पर, ठीक है। ये रिलेशन आपको याद रखना है, C by five is equal to F minus बत्तीस बटे नौ।
नेक्स्ट है acceleration acts always in the direction of, त्वरण हमेशा किस दिशा में कार्य करता है? तो नेट फोर्स यानी कि कुल बल की दिशा में। तो आप देखेंगे एक बॉडी है जिसका मास m है, यदि आप इस पे फोर्स लगाते हैं, ठीक है, तो ये मूव करेगी, तो मूव करेगी यानी कि एक्सेलरेशन आएगा इसमें, तो जो एक्सेलरेशन की डायरेक्शन होगी किस डायरेक्शन में होगी? In the direction of net force. Next question है the principle used in the working of atom bomb, तो परमाणु बम के कार्य करने में प्रयुक्त सिद्धांत है, तो कौन सा सिद्धांत है? न्यूक्लियर फिजन यानी कि परमाणु विखंडन, यानी कि जो हैवी न्यूक्लियस होता है उसका क्या होता है? विखंडन होता है, टूटता है छोटे मॉलिक्यूल्स में, छोटे न्यूक्लियस में, ठीक है। नेक्स्ट है what is the unit use to measure the depth of sea, समुद्र की गहराई मापने के लिए किस इकाई का प्रयोग किया जाता है? तो यह है फैथोम। किसका यूज करते हैं? फैथोम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है astigmatism can be corrected by, तो ये आपकी आई डिजीज है, ठीक है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं दृष्टि विस्मय, ठीक है, किसके द्वारा ठीक किया जा सकता है? तो ये किया जा सकता है सिलेंड्रिकल लेंसेज यानी कि बेलनाकार लेंस के द्वारा। तो इसमें क्या होता है, जो लेंस होता है वो क्या हो जाता है, उसकी जो शेप है वो थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है, जिसके कारण इमेज जो है क्लियर फॉर्म नहीं होती है, ठीक है। तो ये किसकी वजह से ठीक कर सकते हैं हम? सिलेंड्रिकल लेंसेज की वजह से। नेक्स्ट है Lambert's law is related to, Lambert's का नियम जो संबंधित है किससे है? वो रोशनी से यानी कि इल्यूमिनेशन से। ये लॉ आपके इंपॉर्टेंट है, पूछ लिए जाते हैं कौन सा लॉ किससे रिलेटेड है। नेक्स्ट है in battery which energy is converted into electrical energy, तो बैटरी में कौन सी ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है? तो बैटरी के अंदर क्या होता है, केमिकल्स यूज करते हैं जिसकी वजह से केमिकल रिएक्शन होती है और केमिकल रिएक्शंस के कारण केमिकल एनर्जी आपकी प्रोड्यूस होती है। तो वो केमिकल एनर्जी किस में कन्वर्ट होती है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, यानी कि रासायनिक ऊर्जा किस में होती है? विद्युत ऊर्जा में। नेक्स्ट है longitudinal mechanical waves of less than 20 hertz are called, ठीक है, 20 हर्ट्ज से कम की अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंगों को कहा जाता है इंफ्रासोनिक। तो आपकी पता है जो साउंड वेव्स होती हैं ऑडिबल, जिनको आप सुन सकते हैं, वो किस रेंज में होती है? 20 से 20 किलो हर्ट्ज, ठीक है। तो 20 से जो लेस होती है उनको हम क्या बोलते हैं? इंफ्रासोनिक, और 20 किलो हर्ट्ज से जो ज़्यादा होती है उनको क्या बोलते हैं? अल्ट्रासोनिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है distance of stars are measured in, तारों की दूरी मापी जाती है, तो तारों की दूरी जो मापते हैं हम किस में मापते हैं? लाइट ईयर्स यानी कि प्रकाश वर्ष। और एक लाइट ईयर किसके इक्वल होता है? नौ गुना और नौ, नौ, नौ पॉइंट चार छः गुना दस की बारह किलोमीटर, ठीक है, इतने किलोमीटर के आपका बराबर होता है एक प्रकाश वर्ष।
नेक्स्ट है, Albert Einstein was awarded the Nobel Prize for. Albert Einstein को किसके लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? ठीक है, तो किसके लिए किया गया था? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के कारण, यानी कि प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए नोबेल प्राइज मिला था एल्बर्ट आइंस्टीन को। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता क्या है समझते हैं। मान लीजिए एक मटेरियल है आपका, ठीक है, जैसे इस पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस आपकी गिरेंगी, ठीक है, यानी कि लाइट गिरेगी, तो इससे आपके क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलेंगे, जिसको हम क्या बोलते हैं, फोटो इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, फोटो इलेक्ट्रॉन्स। तो ये क्या है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। नेक्स्ट है, electric motor converts the electric energy into. Electric जो मोटर होती है विद्युत ऊर्जा को किस में परिवर्तित करती है? तो जो इलेक्ट्रिक मोटर है आप उसको क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होती है मैकेनिकल एनर्जी में, विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा। नेक्स्ट है, Ernest Ruska has invented the. तो रुस्का ने इसका आविष्कार किया था, तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का आविष्कार किया था, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का। ठीक है, किसने आविष्कार किया था? रुस्का ने मैक्स, ठीक है, रुस्का ने मैक्स, मैक्स जो है नोल के साथ। तो रुक्स, रुस्का नोल आप याद रखेंगे, ठीक है, रुस्का नोल। नेक्स्ट है, force of attraction between the molecules of different substances is called. विभिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच लगने वाले आकर्षक बल को कहते हैं, तो उसको बोलते हैं एडेसिव फोर्स, यानी कि चिपकने वाला बल। यदि डिफरेंट के बारे में पूछे यहाँ पर आपसे तो क्या होता है, एडेसिव, और सेम सब्सटेंस के बीच पूछे तो क्या होता है, कोहेसिव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, electrons in good conductors are. ठीक है, अच्छे चालक में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्या होते हैं, शिथिल बाध्य, यानी कि लूजली बाउंड, ताकि वो एक जगह से दूसरी जगह क्या कर सके, मूव कर सके, जिसकी वजह से आपकी जो है कंडक्ट कर सके वो इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन्स इन गुड कंडक्टर्स क्या होते हैं, लूजली बाउंड होते हैं। नेक्स्ट है, वन बैरल ऑफ ऑयल किसके इक्वल होता है? तो एक बैरल जो होता है आपका एक सौ उनसठ लीटर के इक्वल होता है। ठीक है, वन फाइव नाइन लीटर के इक्वल होता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, आपका एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if a bar magnet is cut length wise into three parts what will be the total numbers of poles be. ठीक है, यदि एक छड़ चुंबक को लंबाई के अनुसार तीन भागों में काटा जाए तो ध्रुवों की कुल संख्या कितनी होगी? तो आप सभी को पता है जो मैग्नेट होता है उसमें एक नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है। ठीक है, यदि आप इसको काट देंगे, ठीक है, एक बार काटा तो दोबारा से क्या हो जाएगा, एक दोबारा से आपका नॉर्थ पोल आ जाएगा साउथ, एक नॉर्थ आ जाएगा एक साउथ।
ठीक है। तो यानी कि दो पोल आपके नए आ गए, नॉर्थ साउथ, दो तो पहले ही थे नॉर्थ साउथ, दो आपके क्या आ गए एक्स्ट्रा, यानी कि एक बार काटने से दो क्या आए, नए पोल आए, यानी कि तो तीन भागों में आप इसको काटोगे तो कितने आएंगे, छः, ठीक है। नेक्स्ट है, if a body is hollow then the centre of gravity lies. यदि कोई बॉडी खोखली है तो उसका गुरुत्वाकर्षण का केंद्र निहित है, तो कहाँ पर होता है, जो आपकी बॉडी होलो होती है, जैसे रिंग हो गई आपकी, ठीक है, जो उसका मटेरियल है लाई तो करता है सरकमफ्रेंस पर, लेकिन सेंटर ऑफ ग्रेविटी सेंटर पर लाई करता है, यानी कि आउटसाइड द मटेरियल। या फिर आपकी कोई इरेगुलर शेप की बॉडी होती है, ठीक है, जिनकी कोई रेगुलर शेप नहीं होती, तो उनका सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ पर लाई करता है, मटेरियल से बाहर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if the temperature inside the room is increased the relative humidity will. यदि एक कमरे के अंदर का तापमान बढ़ा दिया जाए तो सापेक्षिक आर्द्रता होगी, तो क्या होगी, वो कम होगी, देन इट विल डिक्रीज. तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। यदि एक रूम के अंदर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी। ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं एक दूसरे के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in summer the mirages are seen due to the phenomena of. गर्मियों में जो मृग तृष्णा की घटना को किस कारण से देखा जाता है, तो ये होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, यानी कि कुल आंतरिक प्रतिबिंब। तो आप, आपको ये भी याद रखना है कि टोटल इंटरनल जो रिफ्लेक्शन है इसमें जो लाइट है वो ट्रेवल करती है किस मीडियम से किस में, तो आपको याद रखना है डेंसर से रेयर मीडियम में ट्रेवल करती है, ठीक है, डेंसर से रेयर मीडियम में। नेक्स्ट है, in the visible spectrum which colour has the longest wavelength. तो दृश्य स्पेक्ट्रम में किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है, तो रेड, ठीक है, रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, इसीलिए जो सिग्नल्स होते हैं उनके लिए हम कौन सा कलर्स यूज़ करते हैं, रेड, क्योंकि इनकी जो वेवलेंथ होती है सबसे ज़्यादा होती है। नेक्स्ट है, in which medium sound travels faster. जो साउंड है, ध्वनि किस माध्यम में तेज चलती है, तो ठोस में, सॉलिड में जो होती है साउंड सबसे फास्ट ट्रेवल करती है, ठीक है, और सबसे कम जो ट्रेवल करती है गैसेज में, ठीक है। सॉलिड, लिक्विड, गैस तीन मीडियम होते हैं, सबसे ज़्यादा आपकी होती है सॉलिड में और सबसे कम गैसेज में। नेक्स्ट है, insects can move on the surface of water without sinking due to, किसके कारण। नेक्स्ट है, कीट यानी कि बिना डूबे पानी की सतह पर किसके कारण चल सकते हैं, तो ये किसके कारण होता है, सरफेस टेंशन ऑफ वाटर के कारण।
पानी का सतही तनाव, ठीक है, पानी का सतही तनाव। तो आप देखेंगे जो पानी है इस पर क्या होता है, सरफेस टेंशन होता है। जैसे इंसेक्ट होते हैं यानी कि जो मच्छर वगैरह वे चल सकते हैं बिना डूबे, क्योंकि सरफेस टेंशन के कारण जो पानी की सतह होती है वो एक इलास्टिक मेम्ब्रेन की तरह बिहेव करती है, जिसके कारण वो डूब नहीं पाती, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है किसके कारण होता है वो, सरफेस टेंशन ऑफ वाटर के कारण। तो ये थे आज की वीडियो के 25 क्वेश्चन। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह की सीरीज करने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.